हेलो इस्टूडेंट्स प्रवातम में प्रवेश शर्मा वेलकम बैक टू माइच चैनल आज हम स्रंसक्रत गद्ध की पार्थी उजना की विसे में आपको विस्तार से समझाएंगे की जाती है तो सबसे पहले प्रविश्टियं अंकित की जाती है इसी दिन आंकित विसे देख रहे हैं हमारा संस्कृत विद्ध्याले में चात्रा द्यापर क्यानी की पपिल टीचर पढ़ाने के लिए जाएंगे उसी विद्ध्याले का नाम यहां छेत्र सहीत अंकित करेंगे नेक्स्ट पॉइंट है उपविश है यानि की सब सब्जेक्ट है हमारा गद्ध यानि की प्रोज दूसरी साइड हम देख रहे हैं कक्षा आठ के लिए यह लेसन प्लान तयार किया गया है बर्ग आ कालांस प्रतम और अवधी 30 मिनिट यानि 30 मिनिट्स की है आव आते हैं टॉ सब्सक्राइब अब आते हैं विशिष उप्जेक्टिव से हमारे यानिकी स्पेसिफिक अब्जेक्टिव से चात्रान ग्राम जीवनस से प्रतिप्रें भावना उत्पन्नम कर्णम चात्रान ग्राम ग्रामेर जीवनस से महतों विशे अवगताम कर्णम चात्रावे क्लिष्ट सब्दानाम स्रल विधी मादमें ग्यान प्रतानम कर्णम अब देखते हैं नेक्स्ट पूइंट पर पूर्व गयाने इनकी प्रिविएस नौलिज चात्रा ग्राम जीवन विशे सामने परिचिता संती सिक्षिंग एड्स लपेट स्याम पर संकेता चौक दस्टार चित्र चार्ट इत्यादिया सामेक दिया अब आपके सामने पूरी पार्ठी उजना के प्रादू प्रस्तुत है जिसके की छे कॉलम्स तयार किये गए हैं पहला कॉलम है टीचिंग पॉइंट्स के लिए य यानि कि छात्र अध्यापा क्रिया के लिए फॉर्थ कॉलम है इस्टुडेंट्स एक्टिविटीज यानि कि छात्र क्रिया के लिए मैं और नेक्स्ट कॉलम है मैथार्ट्स टेक्निक एंड टीचिंग एड्स के लिए यानि कि बिधी प्रविधी और सहायक सामगरी के लिए लास्ट कॉलम है इवैलियोशन यानि की मुल्यंकन के लिए यह सबी कॉलम तयार किये गए हैं तो आप हम देखते हैं कि जो फर्स्ट कॉलम है यानि की टीचिंग पॉइंट तो पहला विंदू हमाता क्या है प्रस्तावना इसका उद्देश है पूर्व ग्यान प्रत्याइस् इसमें कुछ प्रस्ट पूछी जाएंगे और चात उनके उत्तर देंगे बयम कुत्र निफसामा बयम भात वर्से निफसामा यहां भात वर्स का चित्र तस्तुत किया जादा है चात इसको दिखेंगे और आत्म साथ कर लेंगे भात वर्से का व्यवसायम प्रधानों अस्त किरसी का करशती किरसी कर्स का करशती किर्स का कुत्र YOURS ती किर्स का ग्रामी इद्धिवढस यह पiece मुद्धिक का उध विष्याँ नवीन यान प्रते स्मझत हपलेगर बार उध्य convincing गए इसका उद्धिश्य है अद्ध बयम ग्रम जीवनव इती विचाय अध्यनम खर शात्रा ध्यान पुर्भुकं स्रोशेंथी नेक्स्ट पॉइंट है प्रस्तुती करण पर्थमन्विती यहां नवीन ग्यान प्रस्तुत के जाएगा यानिकी नवीन ग्यान प्रस्तुती करण इसका उद्रिश है असमाकम भात वर्स ग्राम प्रधान देश्या अस्ति ग्रामस्य सोभा अधित्तिया भवती ग्रामेसू ख्रीडणाय विष्ट्रतानी ही श्यत्रानी भवन्ती गोजनाय नवीनानी फलानी अन्नानी चा विशुद्रग्रतं पयस्य मिलंती पनाय चा कूपना मद्रम जलम चा सर्वत्र एव प्रापनु बन्ती ग्रामीडा हा निवाशिना हा ग्रामीडा बवन्ती ग्रामीडा नाम जीवनाम शांती मयं सरल चा भवती ग्रामीडा जना हा परिश्रम सीला बवन्ती यहां पर बाचन बिधी है उपर जो हमने प्रशनतर पूछे थे उसमें प्रदर्शन बिधी थी साथ साथ यने के प्रशनतर के साथ में प्रशनतर सेह प्रदर्शन बिधी का प्रियोग किया गया था यहां एक मुल्यांकन प्रशन हो जाएगा पॉइंट है अधर्स बाचन विदी का प्रयोग किया गया है नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है अनुकरण बाचन वाचन कोशल का विकास यानिकी बाचन कोशल विकास यहां बाचन विदी का प्रयोग किया गया है नेक्स्ट इचिंग पॉइंट आ रहा है अनुकरण वाचन कोशल वाचन कोशल का विकास यानिकी बाचन वाचन वाचन कोशल का विकास शब्दा ग्रामिणा नाम शांती मयम अन्नानी उत्पादियंती कूबा नाम क्रेड नाय नेक्स्ट इचिंग पॉइंट है शब्दार था ग्यान वोध सवण कोशल वाचन कोशल विकास इसका उद्दिश्य है शब्द अर्थ दिये गए हैं इनके बाचिप्रियोबी छाप बोजन के लिए ग्रामीणा ग्राम के जन सर्वत्र सभी और पादियंती इनक नेक्स्ट इचिंग पॉइंट है next teaching point है मौन वाचन कोष्ण का विकास इसका उदशी है चाता देब का चातान मौन वाचन करतुम आदरिश्यती क्योंकि वाचन का ही रूप है मौन वाचन बेदी का प्रियुक किया गया है next teaching point है विचाव शलेज्रनात्मक양 प्नाइं यहां कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे और चाहत उनके उत्तर देंगे तो पहला कुश्चन है ग्रामा से शोभा किद्रसी भक्ति ग्रामा से शोभा अधित्या भक्ति भोजनाय किद्रसी फलनानी मिलन्ती बोजनाय नवी नानी फलनानी मिलन्ती पानाय सर्वत्र का प्राप हूँए हैं जो साधन जलकाफिे क्यों कूप और जो पैने के गाओं में आड़ी की तक प्रयूग किये जाता है इस ड की तक शैट्र के रूपंई दिख्यों में तोantine कलिए इस यह को आत्मसाथ कर लें ग नेक्स्ट कोशन है ग्रामीडा केन पिलकारणे निवसंती ग्रामीडा सुख पूर्वकम निवसंती यहां प्रस्वत्त विदी का प्रियोग किया गया है नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट है संचीप्ती कारणाम स्रवानो कोशल भासर कोशल विकास इसका उद्रिश्य है हमारा भात वर्स ग्राम प्रधान देश है गाउं की शोवादिती होती है गाउं में खेलने के लिए बड़े मेरान होते हैं बोजन के लिए नई फल अन शुद दूद और दही मिलते हैं पीने के लिए कुएवा मदोर जलसा वत राप्त होते हैं गाउं में रहने वाले ग्रामेर होते हैं का जीवन साधा और सवर मेहंती होते हैं यही आप चित्र देख रही हैं म Тыप करते हैं जणकी व्यक्तिविए उनका प्रमुख हासाई किरसी करते हैं और सुख से रहते हैं यहां व्याख्यान विदी का प्रयोग किया गया है आज स्याम पॉइंट स्यां पुष्यान का देखनां का निदिक्षिय थे लिएस पुस्ति काम लिख शेंथी पुष्यान पर समस्तर प्रविष्टी आंकिती हैं दिनाक विशै विपल विजश्याँ दिनांक जिजिन यह लेसन प्लान पढ़ाया जाएगा उसी दिन की यहां कित की जाएगी बिसे संस्कत है वो बिसे गद्ध यानि की रोज है क्लास यानि की कक्षा आठ के लिए तयार किया गया है बर्गार का लांस प्रिथम और अवधी 30 मिनिट की है अब हम देखते हैं पिलकरन यानि की टॉ इसका भावार्थ है गाऊं के निवासी ग्रामिड कहलाते हैं गाऊं का जीवन शांती में और सदल होता है यान की शांती में और सदल होता है बे लोग परिशनम सील होते हैं और उनका प्रमुख व्यवसाय ति इस प्रकार से जो स्यामपट का सार है वो सभी अपनी अभ्यास पुस्तिकाओं में च्छात्र उतार लेंगे नेक्स पॉइंट और लास्ट है होंबर्ग यानि की गिरह का रहे लेखन कोशल विकास इसका उद्रिश्य है च्छाता द्रहब का च्छात्र वे ग्रहे का देम आज के लिए इतना ही धन्यवाद